और दिल्ली के पूर्व मुखेमंत्री अर्विंद केश्यवाल और मौजूदा मुखेमंत्री आतीशी ने मानहानी के मामले में सुप्रेम कौर्ट का दर्वाजा खटखटाया। ये केस अगरवाल समाज का नाम वोटिंग लिस्ट से काटने वाले दावे से जुड़ा हुआ है। केश्यवाल ने लिखा था कि अगरवाल समाज के 4 लाख वोटर्स के नाम काटे गए हैं। केश्यवाल आतीशी, मनोज कुमार और सुशील कुमार को भी इसमें आरोपी बनाए गया था। इस मामले में अर्दिन केश्यवाल के अलावा जो नाम हम आपको बता रहें उनको आरोपी बनाए गया। केश्यवाल और आप आधीपार्टी के कई अन्य नेताओं पर मानहानी के अपरात में कारवाई करने के मांगे। इस पर कोट के तरफ से समंग जारी हुआ था। अब और जो बड़ी बात हैं वो भी आपको ज़रा समझाते है। केश्यवाल और आतीशी को निचली अदालत ने इस पूरे मामले में यानि कि मानहानी के मामले में समन भेजा। पेश होने के आरोप लगाया। इसके खिलाफ समंग के खिलाफ आतीशी और केश्यवाल पहुंचे हाई कोट। उसके बाद मुकदमे को रद करने की मांग दोनों की तरफ से यहाँ पर की गई थी। बीजेपी ने केश्यवाल पर लोगों को भड़काने की कोशिश का आरोप लगाया। कोट में केश्यवाल आतीशी और अन्यको ट्रायल कोट के सामने पेश होने के आदेश दे लिए। और इसी पूरे मामले में अब जो यह कानूनी प्रक्रिया है वो आगे बढ़ते वे नज़र आ रहे हैं। इस मामले में आप केश्यवाल और आतीशी सुप्रेम कोट महुंचें। 27 सेतंबर को यानि कि कल सुप्रेम कोट सुनवाई करने वाला है।